इस खबर पर ज्यादा बातचीत के लिए आइए सीधा रुख करेंगे हमारे सहयोगी गौरव मिश्रा का, जो इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। गौरव, जिस तरीके से इंडिया गठबंधन के 21 सांसदों का प्रतिनिधिमंडल मणिपुर पहुंचा है, वहां पर जाकर जो हिंसा प्रभावित इलाके हैं वहां का जायजा लिया जा रहा है। क्या वाकई में जो अब संसद में शोर हो रहा, हो रहा था वो अब बाहर निकला, रोड पर हुआ, अब ये तमाम लोग वहां पर पहुंचे हैं, ऐसे में जो हिंसा प्रभावित इलाके हैं उनकी मुश्किलें जब कोई ऐसे कोई प्राइवेट डेलीगेशन जाता है, नहीं लगता कि और ज्यादा बढ़ जाती है, या फिर वाकई में ये लोग जब गए तो समस्या का समाधान करके लौटेंगे?
देखिए, निश्चित तौर पे ये राजनीति में इस तरीके के चलचित्र जो हैं अक्सर देखने को मिलते हैं, खास करके किसी राज्य में दंगा हो, कहीं पे इस तरीके की स्थितियां बने तो इस तरीके की चलचित्र जो है राजनीति में आते हैं। और खास करके अगर हम देखें तमाम नेताओं के रिएक्शन हम लगातार सुनवा रहे थे जो लोग वहां पर पहुंचे हुए हैं। इस बात को समझना होगा निदा कि जो वहां के हालात हैं वो किस तरीके के हालात हैं। लगातार गृह मंत्री अमित शाह जो हैं वो लगातार वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं उनके संपर्क में हैं। इसके अलावा जो आर्म्स फोर्सेज की डिप्लॉयमेंट है, तकरीबन 30 से बत्तीस हजार फोर्सेस आर्म फोर्सेस की जो डिप्लॉयमेंट है वो वहां पर अलग अलग हिस्सों में की गई है। और जिस जगह की बात लगातार की जा रही है चूराचांदपुर की, वहां पर खुद वहां की जो राज्यपाल अनुसुईया उइके, उन्होंने जाकर के उन राहत शिविरों का दौरा किया, निरीक्षण किया और जो हालात मणिपुर के अंदर बने हुए हैं उन हालातों को पटरी पर लाने की बात की जा रही है, चाहे वो कुकी समाज हो, मैतई समुदाय के लोग हों, सबसे लगातार बातचीत करने की जो प्रक्रिया है, खास करके वहां की स्टूडेंट यूनियन को जो लीड कर रहे हैं, कुछ स्थानीय छात्र हों, उन सभी से जो बातचीत की प्रक्रिया है वो की जा रही है।
हम्म। हम्म।
दूसरी तरफ मानसून सत्र की जब से शुरुआत हुई, लगातार दोनों ही सदनों में हंगामा हो रहा है मणिपुर को लेकर के। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर लगातार इस बात का दबाव बनाया जा रहा है कि वो क्यों नहीं मणिपुर पर सदन में आकर के बोल रहे हैं। हालांकि सरकार मणिपुर में तमाम चीजों को कंट्रोल में करने की कोशिश कर रही है। ऐसे में आज सोलह दलों के इक्कीस सांसद, चाहे हम कांग्रेस की बात करें तो adhir ranjan chowdhury वहां पर कांग्रेस की तरफ से अगर हम देखें गौरव गोगोई हैं, इसके अलावा आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद सुशील गुप्ता हैं, तमाम पार्टियों से आरएलडी से है जयंत चौधरी, तमाम दलों के जो लोग हैं वो वहां पर अपने आप को रिप्रेजेंट करने गए हैं।
हम्म। हम्म।
और निश्चित तौर पे इसको भारतीय जनता पार्टी भी इसको जो कह रही है कि ये एक दौरा नहीं है बल्कि फोटो खिंचवाने की एक होड़ मची हुई है। तो निश्चित तौर पे इस तरीके के जो चलचित्र है, हम कह सकते हैं कि एक गठबंधन तो जरूर बड़ा है, लेकिन इस पूरे बड़े दायरे के बीच में तमाम लोग जो आज मणिपुर पहुंचे हुए वहां से क्या लेकर के लौटेंगे, क्योंकि फिर से एक तारीख से पार्लियामेंट का सेशन जब शुरू।
हम्म, ठीक है। हम्म। गौरव, कहा यह जा रहा है कि जो तमाम सांसद हैं जी, ये अपनी यात्रा की एक रिपोर्ट तैयार करेंगे और फिर उसके बाद उसे वो संसद में उस पर चर्चा की मांग करेंगे। तो क्या इतना वक्त है? क्योंकि जहां तक हमें पता है एक तरफ अविश्वास प्रस्ताव, दूसरी तरफ जब तक रिपोर्ट आएगी, सौंपी जाएगी, फिर उस पर मांग की जाएगी। इस बारे में कोई जानकारी?
निदा, इस बात को हम और आप व्यक्तिगत समझ सकते हैं कि आप देखिए जब सेशन चल रहा है पार्लियामेंट के अंदर, ये बात मणिपुर पर शुरू हो रही है, उसमें बात विवाद जरूर होता है, लेकिन जैसे ही मणिपुर पर बातचीत शुरू होती है हंगामा शुरू हो जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरी तरफ ये कहा जा रहा है कि ये जो सोलह दलों के इक्कीस सांसद आज यहाँ पर पहुंचे हुए हैं, जाहिर सी बात है अलग अलग टुकड़ियों में अलग अलग हिस्सों में ये जो अलग अलग दलों के सांसद हैं वो जा रहे हैं।
हम्म।
एक रिपोर्ट जरूर तैयार किया जाएगा और उस रिपोर्ट को जो सदन में है पार्लियामेंट के अंदर उसको प्रस्तुत किया जाएगा, वहां पर मणिपुर की जमीनी हकीकत को बताने की कोशिशें की जाएंगी।
हम्म।
लेकिन ये बात समझ के परे है कि क्योंकि अगर मणिपुर की बात करें तो मणिपुर को लेकर के लगातार सदन के अंदर भी बातचीत की जा रही है, सरकार लगातार इस चीज को कर रही है। ऐसे में एक नई रिपोर्ट वहां से लेकर के लौटेंगे तमाम जो ये दलों के लोग हैं, तो आप खुद सोचिए कि सदन में किस तरीके का माहौल तब बनेगा, क्योंकि पहले की तस्वीर हमने देखी है, काले कपड़े पहन करके विरोध प्रदर्शन होता है, संजय सिंह जो कि राज्यसभा सांसद आम आदमी पार्टी के, उन्हें पूरे सेशन के लिए निलंबित सस्पेंड कर दिया जाता है, वो धरना प्रदर्शन पर बैठ जाते हैं और उसके बाद अब सोलह दलों के इक्कीस सांसद मणिपुर पहुंचे हैं और एक रिपोर्ट लेकर के अब वो पार्लियामेंट के अंदर प्रस्तुत करेंगे।
हम्म। हम्म। तो ये ये जिस तरीके से ये पूरा दौरा हो रहा है और प्रतिनिधिमंडल वहां पर गौरव पहुंचा है, तो ऐसे में बिल्कुल सवाल ये है गौरव कि आखिर विपक्षी जो डेलीगेशन है वो क्या मैसेज देना चाहता है?
तो ऐसे में फिर से एक बार जो पार्लियामेंट का सेशन है फिर हंगामेदार होगा, क्योंकि तमाम सवाल जवाब वहां पर शुरू होंगे।
क्या वो ये मैसेज देना चाहता है कि अभी तक जो सरकार वहां के आंकड़े जारी कर रही है, जो रिपोर्ट दे रही है या जो हालात बता रही है वो सब गलत है?
देखिए, निश्चित तौर पे विपक्ष की भूमिका लोकतंत्र में होती है और विपक्ष उसी भूमिका को निभा रहा है। और जिस तरीके से इस पूरे दौरे को हम देखें, इस दौरे से एक तो सबसे बड़ी अपनी जो ताकत है I N D A नाम से जो पूरा एक विपक्ष का एक नया मंच तैयार हुआ है, वो एक बड़ा मैसेज कन्वे करने की कोशिश में है कि वो ग्राउंड पर जा रहे हैं और जमीनी हकीकत क्या है, क्योंकि उनको ये लगता है कि सरकार ने बहुत सारी चीजों को छुपाया है।
हम्म।
क्योंकि अगर हम बात करें जो कुछ वीडियो आया निकल के सामने, महिलाओं के साथ जिस तरीके की बर्बरता देखने को मिली है, सभ्य समाज में इस तरीके की विभत्स घटनाओं का कोई जगह नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो निश्चित तौर पे इस तरीके के चीजों को एक रिपोर्ट तैयार करके विपक्ष के तमाम जो वो सांसद हैं जो गए हुए वो लौटेंगे।
हम्म।
और आपने देखा होगा कि दिल्ली की जो महिला आयोग की अध्यक्ष हैं स्वाति मालीवाल, वो भी वहां पर दो दिन होकर के आई हैं।
हम्म।
रोका किसी को नहीं जा रहा है, ये सबसे बड़ी बात है। और लगातार जिस तरीके से वहां मेल मिलाप करने का सिलसिला है, पीड़ितों से मिलने का सिलसिला, ये सभी लोग कर रहे हैं। लेकिन आप एक चीज ये भी देखिए कि बंगाल में हिंसा होती है निदा, बंगाल में कई हिंदुओं के घरों को जला दिया जाता है, वहां इस तरीके का कोई प्रतिनिधिमंडल नहीं पहुंचता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
बिहार में बिजली के लिए एक आंदोलन होता है, हत्या हो जाती है, लोग मर जाते हैं, वहां पर कोई प्रतिनिधिमंडल नहीं पहुंचता है।
बिल्कुल। हम्म।
राजधानी दिल्ली में कुछ घटना होती है, प्रतिनिधिमंडल नहीं पहुंचता है। राजस्थान में प्रतिनिधिमंडल नहीं पहुंचता है। तो इन, इन, इन सभी विषयों को कहीं ना कहीं जो भारतीय जनता पार्टी है वो भी इस तरीके से डिफेंड कर रही है। और इसीलिए भारतीय जनता पार्टी के कुछ नेता हैं जो इस बात को ये कह रहे हैं कि ये फोटो खिंचवाने की होड़ मची हुई है यहाँ पे।
बिल्कुल, ऐसा केस जब भी होता है जिसकी सरकार नहीं होती, जाहिर सी बात है हर कोई जितने भी सियासतदान है सब लोग अपनी अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने से बाज नहीं आते। और हकीकत यही है कि मणिपुर का दर्द अगर सबने समझा होता पहले से तो आज ये नौबत नहीं आती।
और पहले से सब खामोश रहे, लेकिन अब सब हमलावर हैं और जहां हमारी सरकार है जिन राज्यों में वहां पर कोई घटना घट जाती है तो फिर सबकी जुबान सिल जाती है। चलिए गौरव, बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए आपका।